हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Expert Nursing Classes के इस यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, CHO यानी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की नई भर्ती आप लोग के लिए आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं Bihar CHO यानी बिहार कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी निकाल दी गई है 4500 पदों पर। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, 4500 पदों पर आप लोग के लिए CHO की वैकेंसी निकाल दी गई है। तो दोस्तों, इस भर्ती के अंदर कौन-कौन कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे और कौन नहीं, बात करेंगे हमारे इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस भर्ती के अंदर GNM, BSc और पोस्ट बीएससी तीनों ही कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। उसके अंदर क्या शर्तें हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं बीएससी नर्सिंग के साथ इंटीग्रेटेड सीसीएच चाहिए, पोस्ट बेसिक बीएससी के साथ भी इंटीग्रेटेड सीसीएच चाहिए। जो 2020 के बाद के जितने भी कैंडिडेट्स पास आउट है उन सभी का जो है सीसीएच उनके पास होगा, तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि BSc nursing, post basic BSc nursing या जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी यानी GNM पास कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बट उनके पास जो है इग्नू से किया हुआ सीसीएच होना चाहिए। ठीक है, यानी GNM, BSc और पोस्ट बीएससी तीनों कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, खाली उनके पास सीसीएच सर्टिफिकेट होना चाहिए, सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ। इसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट जो रखी गई है, टोटल 45 जो पोस्ट रखी गई है, इसमें यूआर मेल और फीमेल की कोई सीट नहीं है। ईबीसी की 1345 है, ईबीसी फीमेल की 331, बीसी की 702, बीसी फीमेल की दो सौ उनसठ, एससी की बारह सौ उन्यासी, एससी की फीमेल की 230, एसटी की 95, एसटी फीमेल की 36, ईडब्ल्यूएस की 145, ईडब्ल्यूएस फीमेल की 78। इस प्रकार से टोटल 4500 जो सीट है या 4500 पदों पर ये वैकेंसी यहाँ पर रिलीज़ की गई है, जिसके अंदर आप यदि एलिजिबल हैं तो इस फॉर्म को अप्लाई आप कर सकते हैं। दोस्तों, हम आपको यहाँ पे बता दें कि जो Bihar CHO की जो वैकेंसी है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है और इसके अंदर आपको जो सैलरी मिलने वाली है वो मिलेगी चालीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है पर मंथ के हिसाब से, जिसके अंदर बत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ के फिक्स रेमुनरेशन और आठ हज़ार रुपये का आपका जो परफॉर्मेंस बेस्ड जो इंसेंटिव होता है वो मिलेगा। एंड टोटल आप याद रखिए कि आपको सैलरी कितनी मिलेगी, चालीस हज़ार। आपका काम क्या होगा दोस्तों, वो आपको जो प्राइमरी हेल्थ केयर जो एच डब्ल्यू सी है, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर, वहाँ पे आपको आशा है, फीमेल हेल्थ वर्कर है यानी एन एम है, मेल हेल्थ वर्कर है, इन सभी को जो है लीड करना है। इसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है आप कब से इसका फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों 1 अप्रैल 2024 से इसका फॉर्म भरना शुरू होगा। एक, एक, एक अप्रैल 2024 से लेकर के 30 अप्रैल 2024 के बीच तक आप इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। आपके जितने भी जो भी डॉक्यूमेंट्स, एसेंशियल क्वालिफिकेशन डिग्री है जो भी है वो 1 जनवरी 2024 से पहले के होने आवश्यक है। एप्लीकेशन फ़ीस की यदि हम बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दी गई है, जिसके अंदर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ईडब्ल्यूएस के लिए आप देख सकते हैं E W S, U R, B C और ई बी सी के लिए पाँच सौ रुपये मेल के लिए, फीमेल के लिए टू फिफ्टी, ठीक है। S C S T Bihar domicile के लिए दो सौ पचास, फीमेल के लिए 250। तो ये सब यहाँ पे दे रखी है दोस्तों कैटेगरी वाइज। तो ये फीस का क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है। Fees will be accepted through online payment amount only, यानी ऑनलाइन पेमेंट के द्वारा आप फीस जमा कर पाएंगे। यहाँ पे एज क्राइटेरिया की हम बात कर लें तो 42 ईयर्स you are और ई डब्ल्यू एस के लिए, 45 years for you are female और ई डब्ल्यू एस के लिए, बी सी और ई बी सी के लिए 45, एस सी एस टी के लिए 47 ईयर्स यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखा गया है। मिनिमम एज यहाँ पे 21 रखी गई है आप लोगों के लिए। अभी हम बात कर लें कि यहाँ पे जो <clears throat> यानी रजिस्ट्रेशन आपका कहीं का भी हो, आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। जब आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा तो ज्वाइनिंग के बाद आपको 3 महीने के अंदर अंदर बिहार नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन चेंज कराना पड़ेगा। अभी ज़रूरत नहीं है, अभी आप जो रजिस्ट्रेशन है उससे ही आप अप्लाई कर सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो दोस्तों यदि आपको इस वीडियो के माध्यम से सारी जानकारी मिल गई है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन कॉल पर ज़रूर से दबा लें। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में thank you लिखना बिल्कुल ना भूलें। आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।